हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। 26 जनवरी के बाद से अगर आप भारत में कोई भी हिंदी या इंग्लिश न्यूज़ चैनल अगर आप खोलते हैं और अगर आप देखे होंगे तो जो मेजॉरिटी ऑफ जो न्यूज़ था वो कहीं ना कहीं Bihar के आसपास ही घूम रहा था, और ख़ास करके जो यहाँ के मुख्यमंत्री सीएम Nitish Kumar जी हैं उनके आसपास घूम रहा था। अब इस न्यूज़ के पीछे का बैकग्राउंड क्या है तो आ, किसी टाइम पे Nitish Kumar BJP के साथ अलायंस में थे, उसके बाद वो आरजेडी में चले जाते हैं, उसके बाद से फिर उनको आरजेडी में कुछ कमी दिखती है तो फिर वो शिफ्ट हो जाते हैं BJP में, और फिर मतलब ऐसे मल्टीपल ऐसे ओकेजन्स हुए जहाँ पे कभी इधर गए कभी उधर गए। जब वो साइड चेंज कर लिए तो वो जो पिछला अलायंस था उसके बारे में काफ़ी बुरा भला बोला गया, फिर बदले में उस अलायंस ने भी काफ़ी बुरा भला बोले, पब्लिकली भी बोला गया, कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया गया जो कि मैं खुद के मुंह से बोलना पसंद नहीं करूँगा। I am sure कि जो, जो लोगों ने भी न्यूज़ को देखा होगा उनको पता होगा कि जो टॉन्टिंग वर्ड्स हैं वो क्या-क्या इस्तेमाल किए गए थे। अब यहाँ पे तीन मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ का रोल है। एक तो है BJP, दूसरा है जदयू और तीसरा है आरजेडी। अब मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि सीएम Nitish Kumar अच्छे हैं या बुरे हैं या BJP एक अच्छी पॉलिटिकल पार्टी है या नहीं है, इसका फैसला जो जनता है वो करेंगी। लेकिन अगर आप इस पूरे एपिसोड को अगर आप देखेंगे और समझेंगे तो आपको एक ही चीज़ समझ में आएगा, वो ये है कि किसी भी तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं वो सत्ता को, पावर को अपने पास ही रखना चाहते हैं। जो डिज़ायर होता है वो सिर्फ और सिर्फ पावर का होता है, वो कहीं पे एथिक्स या इंटेग्रिटी नहीं आता है। वहीं पे पर्सनली मैंने भी ये ऑब्ज़र्व किया है, एंड I am sure कि आप लोगों ने भी ऑब्ज़र्व किया होगा कि कितनी बार पॉलिटिकल पार्टीज़ को सपोर्ट करने के लिए हम आपस में ही लड़ जाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा जो पड़ोसी है अगर वो किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता है और मैं किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता हूँ तो चांसेस काफ़ी हाई हो जाते हैं कि हमारे बीच में उस पॉलिटिकल पार्टी को लेकर बकझक हो जाए या तो जो हमारे रिलेशंस है वो ख़राब हो जाए। लेकिन एक बात जो हमें समझना चाहिए वो ये है कि क्या जिस पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए हम लड़ते हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ भी हमारे लिए इतने ही सेंसिटिव हैं? तो जवाब सभी को पता है कि बिल्कुल भी नहीं। वो सेंसिटिव हैं सिर्फ और सिर्फ अपना सत्ता के लिए, सिर्फ और सिर्फ अपने आप को मार्केट में रेलिवेंट बनाने के लिए वो कंसर्न होते हैं। तो ये सब कुछ पॉइंट्स हैं ना जो कॉमन जनता को समझना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि कहीं पे भी अगर कोई क्लैश होता है या कहीं पे भी कोई बकझक होता है तो जो कॉमन लोग होते हैं सबसे ज़्यादा जो सफरिंग होता है वो उन्हीं को होता है, और जो टॉप में जो लोग बैठे होते हैं हार्डली उनको कोई इम्पैक्ट होता है। जिस तरीके से अभी आप या मैं देख रहे हैं कि पावर स्ट्रगल कैसे हो रहा है, किस तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अपने आप को रेलिवेंट बनाने के लिए आपस में लड़ते हैं या कभी इससे दोस्ती करते हैं या कभी उससे दोस्ती करते हैं, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ऐसा ही कुछ आज के 500 साल पहले भी हो रहा था और ऐसा ही कुछ आज के 100 या 200 साल आगे भी होने वाला है, थोड़ा बहुत फेरबदल के साथ। कहने का मतलब है कि जो बेस है वो यही रहने वाला है, बस थोड़े बहुत तौर तरीके जो समय के साथ जो नॉर्मल सा चेंजेस होता है सिर्फ वही चेंजेस होने वाले हैं। और ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिलता है जियोपॉलिटिक्स में भी, जहाँ पे रशिया भी अपने आप को एज एन रेलिवेंट कंट्री अपने आप को रखना चाहता है, इंडिया भी रखना चाहता है, सऊदी अरेबिया भी रखना चाहता है, और अपने आप को रेलिवेंट रखने के लिए तकरीबन सभी तरीके का काम को किया जाता है। वो काम करते हैं, वो एक्शन लेते हैं, वो ये नहीं देखते हैं कि उनका एक्शन सही है या गलत है। अगर कोई भी एक्शन से अगर यूएस को बेनिफिट पहुंचता है तो यूएस उस एक्शन को लेता है, वो ये फिक्र नहीं करता है कि उसके उस एक्शन से जो सामने वाला देश है वहाँ पे कितने सिविलियंस या कितने जो बेकसूर लोग हैं वो मरेंगे। चाहे आप रशिया यूक्रेन का वॉर का एग्जाम्पल ले लें, जहाँ पे रशिया चाहता है कि वो यूक्रेन को ऑक्यूपाई करे, वही यूक्रेन को और भी जो यूरोपियन कंट्रीज़ है वो सपोर्ट कर रहा है। या तो इसराइल और हमास के बीच में आप कॉन्फ्लिक्ट या वॉर कह लें, उसका अगर आप एग्जांपल लेना चाहें तो यहाँ पे भी हर किसी का अपना अपना इंटरेस्ट होता है। अब अगर आप इसी चीज़ को अगर आप थोड़े से पास्ट यानी कि अगर आप इसको कनेक्ट करने का अगर आप कोशिश करेंगे इतिहास के साथ में, तो आपको बहुत सारे जो चीज़ें हैं वो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। अब कितनी बार क्या होता है ना कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होते हैं वो 100 साल पहले, 200 साल पहले, 300 साल पहले कोई ऐसी घटना घटी होती है जिसको कि उठा के आपके हमारे सामने लाके वो परोस देते हैं, और फिर हमें ये बताया जाता है कि जो घटना 300 साल पहले घटी थी वो घटना काफ़ी रेलिवेंट है आज भी, उसका इम्पोर्टेंस काफ़ी है आज भी। और जो जनता होते हैं वो उस लीडर का या उस पॉलिटिकल पार्टी का जो प्रोपेगेंडा होता है उसमें वो फंस जाते हैं और वो सेल्फ वेरीफाई नहीं करते हैं या नहीं कर पाते हैं। नहीं कर पाने का भी रीज़न हो सकता है कि वो दिन भर अपने ऑफिस में रहते होंगे या उनके पास इतना पर्याप्त समय नहीं रहता होगा कि वो इतिहास को पढ़े और समझे। पर्सनली अगर मैं आप अगर मैं खुद के बारे में बताऊं तो जब भी, भी मैं मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री पढ़ता था या जब भी, भी मैं ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ता था तो मैं उनके बारे में काफ़ी बुरा भला सोचता था। अब यहाँ कहने का मेरा ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि ब्रिटिशर्स बड़े अच्छे थे, लेकिन एक चीज़ जो हमें सोचना चाहिए, समझना चाहिए, वो ये है कि आखिर में ब्रिटिशर्स भारत क्यों आए थे। तो उसका जो एजेंडा था, एजेंडा ये था कि उनको जो ईस्ट इंडिया कंपनी था या जो उनका देश था, उनको पैसे उनको भेजने थे, उनका जो डोमिनेंस था उसका डोमिनेंस को यहाँ पे कायम करना था। अब ईस्ट इंडिया कंपनी या ब्रिटेन से हमें ये उम्मीद तो कभी था नहीं कि ब्रिटेन भारत को एक वर्ल्ड क्लास कंट्री बना के वापस जाने वाले हैं। वो एक लुटेरा थे और लूट के ही ले गए, तो वो उनका ऑब्जेक्टिव था। लेकिन आप इस चीज़ को समझिए, कि क्या ब्रिटिशर्स इतने केपेबल थे कि वो सिंगल हैंडेडली हमें लूट लेते हैं? तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं। चाहे भारत का एजुकेशन सिस्टम को चेंज किया गया हो मैकॉले के द्वारा, या 1757 23 जून को जो बैटल ऑफ पलासे हुआ था उसमें जो रॉबर्ट क्लाइव हीरो बन के निकलता है, और 1757 का जो बैटल ऑफ पलासे है उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी कह लें या ब्रिटिश कह लें, उन्होंने अपना कंप्लीट तरीके से राज स्थापित कर लिया। या अगर आप उसके पहले जाना चाहें मुग़ल एम्पायर के आसपास में, तो ना ही तो मुग़ल एम्पायर में, ना ही तो ईस्ट इंडिया कंपनी या तो ब्रिटिशर्स के जो नंबर्स थे, जो उनके ओरिजिनल मेंबर्स थे, वो कभी भी इतना नहीं थे जितना कि पॉपुलेशन भारत का था। तभी भी वो हमारे पे आए और लाइक इन शॉर्ट अगर मैं कहना चाहूँ तो वो भारत को लूटें और यहाँ का जो कल्चर था उसको डिस्ट्रॉय किए। तो आप समझिए इस चीज़ को कि ब्रिटिशर्स ने हमें लूटा, लेकिन उस लूट के पीछे का जो रीज़न था ना, वो रीज़न हम खुद थे। ब्रिटिशर्स को या उसके पहले को लोगों को हम ब्लेम करके हम बस हम ये साबित कर सकते हैं कि हम लोग काफ़ी इनोसेंट थे, लेकिन अगर ब्रिटिशर्स कसूरवार थे तो हम लोग भी कसूरवार थे। उसका एग्जाम्पल आप आज भी देखिए कि किस तरीके से सोसाइटी को तोड़ना या ब्रेक करना धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे आसान है। आज जब आपके पास सोशल मीडिया है, फ़ोन है, इंटरनेट है, मेरे पास है, फिर भी लोग जो हैं वो चीज़ों को वेरीफाई करना पसंद नहीं करते हैं। वो अभी भी उनके जो पॉलिटिकल लीडर हैं वो कुछ कह देते हैं तो उनको मान लेते हैं। और आज भी जो सोसाइटी है वो उतना ही फ्रेगमेंटेड है, उतना ही टूटा हुआ है जितना टूटा हुआ आज के 100 साल पहले या आज के 200 साल पहले था। तो पर्सनली जितने भी जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स रहे थे आज़ादी के आसपास, चाहे वो गांधी रहे हों, चाहे वो नेहरू रहे हों, चाहे वो सरदार पटेल रहे हों, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस रहे हों, <clears throat> मल्टीपल टाइम ऐसे होते हैं ना कि कुछ एक पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो नेहरू के बारे में या वो महात्मा गांधी के बारे में बहुत बुरा भला बोलेंगे। कुछ एक ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो वीर सावरकर के बारे में बहुत बुरा भला बोलेंगे, उनके हिसाब से उनका कोई अस्तित्व नहीं था, उनके हिसाब से सुभाष चंद्र बोस का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, उन लोगों के हिसाब से जो इंडियन नेशनल आर्मी थी उसका कोई इम्पोर्टेंस नहीं था। और बहुत बड़ा तबका है जो ये मान बैठता है कि सच में उनका कोई रेलिवेंस नहीं था। तो जो उपदेश है इस वीडियो का वो ये है कि कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट करने के पहले या किसी भी पॉलिटिकल लीडर को जब हम सुनते हैं तो हम जो फैक्ट है उसको हम वेरीफाई करें, ना कि हम आपस में लड़ जाएं और मालूम पड़ा कि आप और हम आपस में लड़ गए और जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जिसके खिलाफ हम लोगों ने वोट किया वही सत्ता में आके काबिज़ हो जाता है।
भारत में आज के डेट में मैं ये 95 परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि एक भी ऐसा स्टेट नहीं है जहाँ पे जो एग्ज़ाम होते हैं, government exam होते हैं, वो टाइम पे होता है। मैं government exam जॉब की मैं बातें नहीं कर रहा हूँ, जो सर्विस जहाँ से मिलता है मैं उसकी भी बातें नहीं कर रहा हूँ। जो सिंपल जो आपके जो कॉलेजेस होते हैं वहाँ पे पर्याप्त टीचर नहीं है, लेक्चरर नहीं है, प्रोफेसर नहीं है। लेकिन जो इनका इलेक्शन होता है, जो इनका चुनाव होता है, जो इनका सत्ता में आने का जो इनका प्रोसेस होता है, ये कभी डिले नहीं होता है। तो कुछ कुछ जो चीज़ें हैं वो समझना पड़ेगा। अगर इन सब चीज़ों को अगर आप और हम नहीं समझेंगे तो शायद जो नुकसान है वो हमारा ही होता रहेगा। चाहे वो ईस्ट इंडिया कंपनी हमारा नुकसान करे, चाहे वो आज़ादी के बाद जो पॉलिटिकल लीडर्स है, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है, वो हमारा नुकसान करें। शायद ही कोई ऐसा स्टेट इंडिया में होगा जो अपने जो सर्विस देने वाले जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें क्वेश्चन पेपर लीक ना हो। क्या ये मानने वाली बात है कि एक स्टेट के पास इतनी क्षमता नहीं है कि वो क्वेश्चन पेपर लीक कराए बिना वो एग्ज़ाम करा दें? तो आप समझिए आपका और हमारा रेलिवेंस बस इतना ही है कि कोई आगे हमें भड़काता है, हम भड़क जाते हैं और उस आ, उस इमोशन में आके हम उस पॉलिटिकल पार्टी को वोट दे देते हैं और वो पॉलिटिकल पार्टी और उसके जो क्लोज एसोसिएट्स होते हैं वो हमें फिर आने वाले पाँच साल तक वो रूल करते हैं। तो अगली बार जब भी आप ईस्ट इंडिया कंपनी या मुग़ल या उसके पहले के जब लोगों को लोगों के बारे में जब आप बुराई करें तो सोचिएगा और पढ़िएगा कि एग्जैक्टली क्या सच में जो गलतियाँ थी वो उन्हीं की उन्हीं की गलतियाँ थी कि हम भी कसूरवार थे। आई होप कि मैं आप लोगों को कुछ पॉजिटिव और कुछ रेलिवेंट समझा पाया हूँ। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.